नमस्कार, हमारे खास कार्यक्रम संवाद में आपका स्वागत है। मैं हूं अमरेंद्र गुप्ता और आज इस खास कार्यक्रम में एक बेहद ही खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ मौजूद हैं लोकसभा के अध्यक्ष माननीय Om Birla जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में। सर, जिस तरह से संसद का सत्र देखा, बड़ी कुशलता से आपने चलाया, सभी सांसदों को बोलने का मौका दिया, लेकिन इसके पीछे सर कभी क्या कुछ कठिनाइयाँ भी आपके सामने आई, कुछ महसूस की इस दौरान में?
संसद का सत्र सबके सहयोग से चलता है। संसद लोकतंत्र का मंदिर है, जहाँ अचल अलग अलग विचारधारा के अलग अलग दल के लोग आते हैं। वो सबको अपनी अभिव्यक्ति का अधिकार है। सबको अवसर दिया गया, पर्याप्त समय दिया, संसद की कार्रवाई बिना बाधित चली। इसके लिए सभी सत्ता पक्ष के भी, प्रतिपक्ष के, सदन के नेता माननीय प्रधानमंत्री जी और सबके दलों के फ्लोर नेताओं का सहयोग रहा। संसद की कार्रवाई निर्बाध रूप से चली और देश की जनता के प्रति जो जवाबदेही थी संसद की, उसको ठीक से निभाने का काम किया।
सर, लोकतंत्र के मंदिर में जो प्रश्नकाल में जो सवाल पूछे जाते हैं, बेहद ही महती भूमिका उनकी रहती है और इस बार पहली बार संसद में ऐसा हुआ कि प्रश्नकाल में सारे सवाल पूछे गए और सभी नए सांसदों को मौका दिया गया। तो सर, नए जो सांसद आए हैं उनकी किस तरह की अपेक्षा रही सर इसके बाद?
संसद के अंदर सभी मान्य सदस्यों को अपने क्षेत्र के अभावों को, विकास के मुद्दों को, देश के ज्वलंत मुद्दों को उठाने का अधिकार है और सबने अपने अपने तरीके से अपने क्षेत्र की समस्याओं को भी उठाए, वहाँ के लोगों को अभाव भी उठाए, देश के ज्वलंत मुद्दों पर भी चर्चा की, प्रश्नकाल के माध्यम से की, शून्यकाल के माध्यम से की और कई विधेयक के बारे में विधेयक के माध्यम से भी अपनी बात कही। निश्चित रूप से ये संसद हमारी लोकतंत्र का वह मंदिर है जहाँ पर सबने अपने अपने विचारधारा दल से उठकर भी अपनी बात को कही।
सर, आपने कहा था कि सांसदों को जब संसद में नया बिल इंट्रोड्यूस करेंगे उससे पहले जानकारी देंगे, तो क्या लोकसभा अध्यक्ष के तौर पे अभी कुछ और प्रयास आप कर रहे हैं इसके बारे में?
हाँ, प्रयास कर रहे हैं कि संसद सदस्यों को विधेयक अन्य मुद्दों पर बोलने के पहले उनको हमारी रिसर्च विंग जो है वो रिसर्च विंग शोध करके उनको उपलब्ध कराए ताकि वह अपनी बात की अभिव्यक्ति सही उचित तरीके से रख सके।
लोकसभा अध्यक्ष के बाद अगर देखा जाए तो सामाजिक तौर पे भी आपकी एक महती भूमिका देखी है। मैं पिछले दो दिनों से कोटा प्रवास के दौरान आपके साथ हूं सर।
लोगों के बीच में एक जननायक के तौर पे जिस तरह से आप उनकी समस्याओं से रूबरू होते हैं और लोगों की एक आकांक्षाएं होती हैं सर, वो जन सुनवाई हुई, चाहे रामगंज मंडी में हुई, चाहे आपने यहाँ किया, कैसे उम्मीद लेके आते हैं, उसको कैसे सर कर पाते हैं?
मैं 2003 से जनप्रतिनिधि हूँ और जनता से मेरा सीधा संपर्क है, इसलिए जो समस्याएं, जो अभाव इलाके लोग लेके आते हैं, उनकी समस्याओं को सुना भी जाता है, समाधान भी किया जाता है। क्योंकि एक जनप्रतिनिधि का दायित्व होता है कि वो अपने क्षेत्र के लोगों के अभाव सुने, उनकी समस्याएं सुने, उनके इलाके के डेवलपमेंट के प्लान को बनाए और किस तरीके से अपने क्षेत्र के विकास की योजनाओं को अंतिम जामा पहनाने की कार्रवाई करें। इसी के साथ सामाजिक पहलू भी होते हैं। किसी जनता के अंदर कोई दुर्घटना होती है, किसी घर में, किसी घर में आकस्मिक मौत होती है, उसके घर भी जाया जाता है, संवेदना व्यक्त की जाती है। क्योंकि एक जनप्रतिनिधि का दायित्व है कि वो अपने इलाके के अंदर जनप्रतिनिधि के रूप में, एक बेटे के रूप में, एक भाई के रूप में अपने दायित्वों को निभाए और सतत संपर्क अपने क्षेत्र की जनता से रखे और जनता को ये लगना चाहिए कि हमारा चुनाव जनप्रतिनिधि हमारे अभावों को भी सुनता है, हमारी सामाजिक संवेदनाओं पर भी हमारे साथ रहता है।
शिक्षक दिवस पे आपने कई सारे सेवानिवृत्त शिक्षकों का सम्मान किया और ये परंपरा आपकी रही है कि आप पिछले काफ़ी सालों से कोटा बूंदी के शिक्षक जो हैं उनका सम्मान करते हैं। उसमें से कई शिक्षक ऐसे हैं जिन्होंने आपको पढ़ाया।
शिक्षक की इस देश के निर्माण में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है और मेरे निर्माण में भी शिक्षक की भूमिका है। और मैं जिन शिक्षकों ने, जिन गुरु ने मुझे पढ़ाया, मुझे खुशी होती है कि उनके संस्कार, उनके विचार, उनकी शिक्षा के दिए हुए विचारों के आचरण के कारण ही आज ये मुझे दायित्व मिला है। इसलिए गुरुओं का सम्मान हो और उनकी सेवाओं को जो उन्होंने समाज में दी है उसका सम्मान हो। और इसलिए जो राज्य सरकार के अंदर जो सेवानिवृत्त शिक्षक हैं, जिन्होंने अभाव में काम किया, क्योंकि इन शिक्षकों को 30 साल पहले से ये अपनी सेवाएं दे रहे हैं। उस समय कई गांव में पीने का पानी नहीं था, लाइट नहीं थी, रास्ते नहीं थे, तो अभाव में रहकर भी उन्होंने शिक्षा देकर समाज के अंदर उजाला देने का काम किया, क्योंकि शिक्षा संस्कारित भी देती है, करती है और शिक्षा मानव का निर्माण करने का भी काम करती है। और बिना शिक्षक के हम इस देश के अंदर विकास की गाथा नहीं लिख सकते थे। और इसलिए शिक्षकों की इस भारत के निर्माण में, राष्ट्र के निर्माण में बहुत बड़ी भूमिका रही है और उनकी भूमिका का सम्मान होना चाहिए। इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि हर वर्ष शिक्षक दिवस पर सभी शिक्षकों का सम्मान किया जाए, गुरुओं का सम्मान किया जाए। और ये हमारी परंपरा भी है कि गुरुओं का सम्मान समाज में हमेशा ऊपर स्थान पर रहा है और वह रहेगा।
सर, शिक्षकों के तप और आपके प्रयास से आज कोटा जो है शिक्षा की काशी के तौर पर विख्यात है, खुद प्रधानमंत्री जी भी संसद में बोल चुके हैं। तो सर, इस शिक्षा की काशी में भविष्य में क्या कुछ योजनाएँ हैं शैक्षिक संस्थानों को लेके, बड़े-बड़े संस्थानों को लेके आपकी कुछ योजनाएँ हैं जो कोटा वासियों को जिससे लाभ हो आगे?
कोटा एक शिक्षा नगरी के रूप में विख्यात हुई है। यहाँ पर लाखों विद्यार्थी देश के हर हिस्से इलाके से शिक्षा प्राप्त करने आते हैं, कोचिंग प्राप्त करते हैं। यहाँ अभी तक लाखों विद्यार्थी डॉक्टर, इंजीनियर बन के निकले हैं और कई विद्यार्थियों ने अब प्रशिक्षण शिक्षण प्राप्त कर कर अपनी सेवाएँ देश और देश के बाहर दी हैं। इसलिए कोटा का एक अच्छे वातावरण की वजह से, कोटा में एक अच्छे संस्कार होने के कारण यहाँ दूर दराज का जो भी व्यक्ति यहाँ पर कोचिंग करके जाता है वो कोटा को हमेशा याद रखता है। हम कोशिश करेंगे कि कोटा में नेशनल इंटरनेशनल स्तर के शिक्षण संस्थान यहाँ पर आएँ, निजी आएँ, सरकारी आएँ, ताकि यहाँ पर एक शिक्षा नगरी के रूप में हम इसको विख्यात कर सकें और देश विदेश का विद्यार्थी यहाँ पढ़ने आए हैं।
मैं देख रहा हूँ पिछले तीन दिनों से अति व्यस्त कार्यक्रम है, इस बीच में आप परिवार के लिए अपने लिए कुछ समय निकाल पाते हैं?
संपूर्ण जनता ही हमारी परिवार है और एक जनप्रतिनिधि होने के कारण जिन जनता ने मुझे चुनकर भेजा है वही परिवार है और उसके लिए मुझे समय देना है तो निश्चित रूप से मैं दे रहा हूँ।
पर्सनल लेवल पे अपने कुछ शौक होते हैं, किताबें पढ़ना, संगीत सुनना, क्या लोकसभा अध्यक्ष जी को भी कुछ इस तरह का इंटरेस्ट है जिसके लिए वो समय निकाल पाते हैं?
एक ही है कि किस तरीके से हम अधिकतम लोगों के अभाव को दूर कर सकें, किस तरीके से हम कोशिश करके उनके जीवन में बदलाव ला सकें। और ये दायित्व एक जनप्रतिनिधि के नाते मेरा है कि मेरी कोशिश के माध्यम से हम समाज में एक बदलाव ला सकें और समाज के हर अंतिम व्यक्ति के जीवन को बदल सकें और इसके लिए सतत प्रयास करने की आवश्यकता है, जो हम लगातार कर रहे हैं। मुझे लगता है कि इसका एक परिणाम निकलेगा।
राजनीति में जो आने वाले युवा हैं उनके लिए कुछ संदेश देना चाहते हैं? आजकल युवा राजनीति में आ रहे हैं, जिस तरह संसद में भी युवा हैं, तो क्या संदेश है सर एक युवा के तौर पे आप देना चाहते हैं?
देश की युवा पीढ़ी ने आज भारत का नाम विश्व में किया है। हमारे नौजवान संसारित भी है, शिक्षित भी है, उनकी बौद्धिक अद्भुत क्षमता भी है। इसी कारण आप देख रहे होंगे कि दुनिया के अंदर भारत का नौजवान नेतृत्व कर रहा है। मेरी शुभकामनाएँ कि लोकतंत्र में और उनका विश्वास बढ़े, संसद के प्रति उनका और विश्वास बढ़े, ताकि लोकतांत्रिक मूल्यों के आधार पर हम भारत विश्व का नेतृत्व कर सके और हमारे बौद्धिक क्षमता का नौजवान अच्छे संस्कार, अच्छे विचार से देश के अंदर और देश के बाहर विदेश में भी नेतृत्व कर सके।
सर बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने बहुत ही बेबाकी से सामाजिक पहलुओं पर भी प्रकाश डाला। तो ये थे देश के लोकसभा अध्यक्ष Om Birla जी, जिन्होंने किस तरह से न सिर्फ देश की संसद को सुचारू तौर पर चलाया बल्कि एक जनप्रतिनिधि के नाते अपने कोटा और बूंदी संसदीय क्षेत्र में आम लोगों की समस्याओं से रूबरू हो रहे हैं और उनकी समस्याओं को निपटाने का प्रयास कर रहे हैं। आज के इस खास कार्यक्रम में इतना ही। अगली बार किसी और शख्सियत के साथ आपके साथ होंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।